सीरिया में 50 साल पुरानी असद परिवार की सत्ता एक झटके में ढह गई। राष्ट्रपति बशर अल असद को देश छोड़कर भागना पड़ा और रूस में राजनीतिक शरण लेनी पड़ी। ऐसे में सवाल यह है कि तेरह साल से चल रहे विद्रोह के बीच अचानक ऐसा क्या हुआ कि तेरह दिन में ही तख्तापलट हो गया। सीरिया में सुधार की मांग को लेकर ट्यूनीशिया, मिस्र और लीबिया में लोकतंत्र समर्थक प्रदर्शनकारियों के साथ एकजुटता दिखाने के लिए कई छोटे-छोटे प्रदर्शन किए गए थे। 6 जून 2011 को तुर्की सीमा के पास जीसर अल शुघुर के सशस्त्र गिरोह ने 120 सैनिकों की हत्या कर दी थी। संयुक्त राष्ट्र का अनुमान है कि अगस्त 2011 तक संघर्ष के दौरान सीरियाई सुरक्षा बलों ने 2000 से ज्यादा लोगों को मारा। इसके बाद जुलाई 2012 में असद ने उन कस्बों और शहरों पर हवाई हमले शुरू कर दिए जिन्होंने उसके शासन के खिलाफ विद्रोह किया था। इसके अलावा लगातार हमले होते रहे। विद्रोहियों का गुट हयात तहरीर अल शाम, जिसे एचटीएस के नाम से भी जाना जाता है, जिसे तुर्की का खुला समर्थन है। ऐसा माना जाता है कि विद्रोहियों के गठबंधन में अलकायदा समर्थक भी शामिल है। इसके अलावा national front for liberation, Jaish al Izza और नूर अल दीन अल जैंकी भी इस गठबंधन का हिस्सा है। सीरिया में हो रहे सिविल वॉर में रिबेल ग्रुप्स की कमान अबू मोहम्मद अल जुलानी ने संभाल रखी है। इस सिविल वॉर में रिबेल के सामने सीरियाई सरकार के अलावा अमेरिका, ईरान और रूस जैसे देश भी है। इसके अलावा रूस ने असद की मदद की और गृह युद्ध को पलटने में अहम भूमिका निभाई। रूस सेना की मदद से असद ने अपना शासन मजबूत किया। अब पिछले 11 दिनों में ऐसा क्या हुआ ये जान लेते हैं। 27 नवंबर को सीरिया में इस्लामी विद्रोहियों और सीरियाई सेना के बीच झड़पें शुरू हुई। धीरे-धीरे विद्रोही गुटों ने हमला तेज कर दिया। पिछले एक हफ्ते में विद्रोही गुट ने सीरिया की राजधानी दमिश्क समेत पांच बड़े शहरों पर कब्जा कर लिया। इसमें अलेप्पो, हमा, होम्स और दारा शामिल है। 8 दिसंबर को सीरियाई सेना ने राष्ट्रपति असद के देश छोड़ने की पुष्टि करते हुए कहा कि राष्ट्रपति की सत्ता खत्म हो चुकी है। इसी के साथ असद परिवार का चौपन सालों का शासन खत्म हो गया। असद के देश छोड़ने के बाद सीरियाई पीएम मोहम्मद गाजी अल जलानी ने विद्रोहियों को सत्ता सौंपने का प्रस्ताव दिया। जलानी ने एक वीडियो में कहा कि वो देश में ही रहेंगे और जिसे भी लोग चुनेंगे उसके साथ मिलकर काम करेंगे। सीरिया में मौजूदा हालातों के कारण अब तक तीन लाख सत्तर हजार लोगों को विस्थापित होना पड़ा है। इसके बावजूद लोग असद सरकार के गिरने की खुशी मना रहे हैं। फिलहाल राष्ट्रपति बशर अल असद परिवार के साथ रूस की राजधानी मॉस्को पहुंच गए हैं। वीडियो में फिलहाल इतना ही। इससे जुड़ी और भी अपडेट के लिए देखते रहिए, सुनते रहिए और पढ़ते रहिए Nation Mirror.